आज हम लोग लूसेंट का पार्ट आठ करने वाले हैं। तो पहला प्रश्न देखिए क्या है कि दक्षिण भारत में पल्लव वंश के बाद किस शासक का शासन स्थापित हुआ? तो इसका आंसर है चोल वंश का। चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो यह था विजयालय 850 से आठ सौ सतासी ईस्वी। क्वेश्चन नंबर तीन है कि चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार किसके शासनकाल में हुआ था? तो राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में। चोल वंश का अंतिम राजा कौन था? तो राजेंद्र तृतीय। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि संपूर्ण चोल साम्राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था? तो छह प्रांतों में। राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक कौन था? तो दंती दुर्ग सात सौ बावन ईस्वी। क्वेश्चन नंबर सात है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो कृष्ण प्रथम ने। मिताक्षरा के लेखक कौन है? तो विज्ञानेश्वर। क्वेश्चन नंबर नौ है कि पुलकेशिन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो चालुक्य वंश का। ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है? तो पुलकेशिन द्वितीय से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। साढ़े सात सौ ईस्वी में जो है इन्होंने स्थापना किया था पाल वंश का। पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो मुंगेर। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि गोपाल किस धर्म का अनुयायी था? तो गोपाल था बौद्ध धर्म का अनुयायी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो गोपाल ने किया था। पाल वंश का सबसे महान शासक कौन था? तो धर्मपाल। क्वेश्चन नंबर सोलह है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? तो धर्मपाल ने। कन्नौज के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष किनके किनके बीच हुआ? तो पाल वंश पाल वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश एवं राष्ट्रकूट वंश के बीच। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के रचयिता हैं जयदेव। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो नागभट्ट प्रथम। क्वेश्चन नंबर बीस है कि प्रतिहार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? तो मिहिर भोज। चौहान वंश का संस्थापक कौन था? तो वासुदेव। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि चंदावर सॉरी चंद्रवरदाई कौन था? तो चंद्रवरदाई था पृथ्वीराज तृतीय का राजकवि। पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? तो चंद्रवरदाई ने। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में। तराइन का प्रथम युद्ध किनके बीच हुआ था? तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी जीत हुई थी? पृथ्वीराज तृतीय की। तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे में। तराइन के द्वितीय युद्ध में किनकी जीत हुई थी? तो मोहम्मद गोरी की। परमार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? तो राजा भोज। क्वेश्चन नंबर तीस है कि खतौली का युद्ध कब हुआ था? तो यह हुआ था पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में। खतौली का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो राणा संगा एवं इब्राहिम लोदी के बीच। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि महमूद गजनी किसका पुत्र था? तो यह था सुबुक्तगीन का पुत्र। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि महमूद गजनी ने भारत पर कितने बार आक्रमण किया था? तो सत्रह बार। महमूद गजनी ने भारत पर प्रथम आक्रमण कब किया था? तो एक हजार ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि महमूद गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया? तो दस सौ पच्चीस ईस्वी में। महमूद गजनी की मृत्यु कब हुई? तो दस सौ तीस ईस्वी में। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, आप लोग देखते जाइए।
अगला प्रश्न देखिए कि क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? तो महमूद गजनी। चंदावर का युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ चौरानवे में। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है कि चंदावर का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो यह हुआ था गौरी एवं जयचंद के बीच। तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति कौन था? तो स्कंद था। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि मोहम्मद गोरी की हत्या कब हुई थी? तो इनकी हत्या हुई थी पंद्रह मार्च बारह सौ छः में। गुलाम वंश की स्थापना कब हुआ था? तो बारह सौ छः में। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, गुलाम वंश की स्थापना किसने किया था? तो यह किया था मोहम्मद गोरी का गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, कुवत उल इस्लाम मस्जिद एवं अजमेर का ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। लाख बख्श किसे कहा जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किसने किया था? तो इसको ध्वस्त किया था ऐबक का सहायक सेनानायक बख्तियार खिलजी ने। ऐबक की मृत्यु कब हुई थी? तो बारह सौ दस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है कि ऐबक का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो ऐबक का उत्तराधिकारी हुआ आराम शाह। थोड़े दिन के लिए शासक रहा, उसके बाद फिर इसको हटा दिया गया। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर चौवालीस की इल्तुतमिश दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? तो बारह सौ ग्यारह में। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि इल्तुतमिश किसका गुलाम था? तो इल्तुतमिश जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि ऐबक की मृत्यु के समय <clears throat> इल्तुतमिश कहाँ का गवर्नर था? तो बदायूं का। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी थी लाहौर। किसने लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लाया? तो इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर उनचास है कि कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण किसने करवाया था? तो इसका मतलब जो है इल्तुतमिश ने करवाया था। सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के किसने जारी किए? तो इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है कि इक्ता प्रणाली किसने चलाई? तो इक्ता प्रणाली चलाई थी इल्तुतमिश ने। सर्वप्रथम दिल्ली के अमीरों का दमन किसने किया? तो इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि इल्तुतमिश ने बगदाद के खलीफा से सुल्तान का पद कब स्वीकृत किया? तो बारह सौ उनतीस ईस्वी में। इल्तुतमिश की मृत्यु कब हुई थी? तो अप्रैल बारह सौ छत्तीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पचपन है कि इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर कौन बैठा? तो यह बैठा था उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज। प्रथम मुस्लिम महिला शासक कौन थी? तो रजिया सुल्तान, इल्तुतमिश की पुत्री थी यह। रजिया सुल्तान की हत्या कब कर दी गई? तो इसकी हत्या कर दी गई तेरह अक्टूबर बारह सौ चालीस। इन्होंने चार साल तक ही शासन किया था। क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि रजिया की शादी किसके साथ हुई थी? तो रजिया की शादी हुई थी मलिक अल्तुनिया के साथ। क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि दिल्ली सल्तनत का कौन ऐसा सुल्तान था जो टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करता था? उसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद।
क्वेश्चन नंबर साठ है कि बलबन दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? तो यह बैठा था बारह सौ छियासठ में। बलबन का वास्तविक नाम क्या था? तो बहाउद्दीन। क्वेश्चन नंबर बासठ है कि सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो यह था गयासुद्दीन बलबन। नवरोज उत्सव किसने प्रारंभ किया? तो बलबन ने। क्वेश्चन नंबर चौसठ है कि लोह एवं रक्त की नीति का पालन किसने किया? तो बलबन ने। फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन किसके दरबार में रहते थे? तो बलबन के दरबार में। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का अंतिम शासक था शमसुद्दीन क्यूमर्स। किसने बलबन को उलुग खान की उपाधि प्रदान किया? तो नासिरुद्दीन महमूद ने। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है कि खिलजी वंश की स्थापना कब हुई थी? तो खिलजी वंश की स्थापना हुई थी तेरह जून बारह सौ नब्बे को। खिलजी वंश की स्थापना किसने किया था? तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली का सुल्तान कब बना? तो यह बना बाईस अक्टूबर बारह सौ छियानवे को। अलाउद्दीन के बचपन का क्या नाम था? तो अली तथा गुरसास्प। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, किसने सेना को नगद वेतन देने तथा अस्थायी सेना की नींव रखी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। घोड़ा दागने एवं सैनिक का हुलिया लिखने की प्रथा किसने शुरू किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, किसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने किसे भेजा था? तो मलिक काफूर को। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है कि जमैयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा, सीरी का किला तथा हजार खंबा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। इस्लामी वास्तुकला का रत्न किसे कहा जाता है? तो अलाई दरवाजा को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है कि तारीख फिरोज शाही के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं जयाउद्दीन बर्नी। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर कौन कौन से थे? तो चराई कर एवं गढ़ी कर। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, अलाउद्दीन की मृत्यु कब हुई थी? तो इसकी मृत्यु हुई थी पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह ईस्वी को। तुगलक वंश का स्थापना किसने किया? तो गयासुद्दीन तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर बयासी है कि गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली के सिंहासन पर कब बैठा? तो यह बैठा आठ सितंबर तेरह सौ बीस ईस्वी को। नहरों का निर्माण सर्वप्रथम किस शासक ने किया था? तो गयासुद्दीन तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर चौरासी है कि तुगलकाबाद नाम का एक नया नगर किसने स्थापित किया था? तो गयासुद्दीन तुगलक ने। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कब हुई थी? तो तेरह सौ बीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर छियासी है कि गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के पश्चात दिल्ली के सिंहासन पर कौन बैठा? तो मोहम्मद बिन तुगलक। मध्यकालीन सभी सुल्तानों में सबसे शिक्षित और विद्वान व्यक्ति कौन था? तो मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन नंबर अठासी है कि किस शासक को सनकी या पागल शासक के नाम से भी जाना जाता है? तो वो है मोहम्मद बिन तुगलक को। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए किस नवीन विभाग की स्थापना की? तो अमीर एक को ही। क्वेश्चन नंबर नब्बे है किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी में स्थानांतरित की? मोहम्मद बिन तुगलक। और देवगिरी का नाम रखा दौलताबाद, मतलब देवगिरी से दौलताबाद स्थानांतरित किया था। सांकेतिक मुद्रा के अंतर्गत मोहम्मद बिन तुगलक ने किस प्रकार के सिक्के चलाए? तांबे और पीतल के सिक्के।
क्वेश्चन नंबर बिरानवे है कि इब्न बतूता कहाँ का यात्री था? तो यह यात्री था अफ्रीका का, मोरक्को का रहने वाला था। इब्न बतूता भारत कब आया था? तो तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में भारत आया था। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है कि इब्न बतूता भारत किसके शासनकाल में आया था? तो यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, और मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे गाजी भी नियुक्त किया था, काजी सॉरी। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कब हुई थी? तो 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर छियानवे है कि विजयनगर राज्य की स्थापना किसने किया था? तो इसकी स्थापना किया था हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने मिलकर। हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब किया? तेरह सौ छत्तीस में। वैसे ये पांच भाई थे। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है कि ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो यह था फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक की मृत्यु कब हुई थी? तो सितंबर तेरह सौ अट्ठासी को। क्वेश्चन नंबर एक सौ है कि दिल्ली में कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो यह करवाया था फिरोज तुगलक ने। इस तरह से मैंने आपको हंड्रेड क्वेश्चन आज के वीडियो में बताने का प्रयास किया। अब आगे फिर हंड्रेड क्वेश्चन आप लोगों को अगले सीरीज में मिलेगा देखने के लिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए, ताकि इस तरह का वीडियो आप लोगों को प्रतिदिन मिलते रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, thank you, आपका दिन शुभ हो, thank.